हे वाईटी बेस की हलचल, welcome back to the channel. दोस्तों, मेरे कई सारे व्यूअर्स सब्सक्राइबर बार बार मेरे को ये बोल रहे थे कि manali के अंदर जो ADVENTURE SPORTS ACTIVITY होती हैं उनके बारे में बताइए कंप्लीटली, चाहे वो manali के किसी भी एरिया में होती हो, हमारे लिए लेकर के आइए, बताइए कैसी होती हैं, कौन सी होती हैं, कितना कॉस्ट लगभग उनका पड़ता है, कहां पर कर सकते हैं, ऐसी सारी जानकारी की रिक्वायरमेंट आप लोग मांग रहे थे। क्योंकि manali का ट्रैवल तो यार सबसे साल का बिजी टाइम स्टार्ट हो चुका है, नवंबर से लेकर के मार्च तक। आप लोग सभी तैयारी कर रहे होंगे हिमाचल प्रदेश के manali जाने की। तो मैं आज आपके लिए ये बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर के आ गया हूं। 20 सबसे ADVENTUROUS SPORTS ACTIVITY कहां पर कितने प्राइस में करवाई जाती है, इस वीडियो में आइए एक एक करके देखना स्टार्ट कर देते हैं। चलिए दोस्तों, और अगर आपने YTBHARAT channel को तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड बटन आ रहा है सब्सक्राइब का, जाओ तुरंत अभी पहले क्लिक करो, साथ ही में लगा बेल आइकन को दबाना, ऑल को सेलेक्ट करना ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। YTBHARAT के पिछले 300 ट्रैवल वीडियोस को देखने के लिए तुरंत जाओ YTBHARAT पे सर्च करो। वीडियो अगर मेरे अच्छे लगते हो तो लाइक करना, नहीं अच्छे लगे तो कमेंट करके जरूर डिसलाइक कर देना। आइए दोस्तों शुरू करते हैं, चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में। आइए दोस्तों, तो दोस्तों जैसे मैं आपसे बात कर रहा था कि 20 best ADVENTURE SPORTS ACTIVITY you can do in Manali, इसमें सबसे पहले देख लेते हैं कि कौन-कौन सी वो एडवेंचर एक्टिविटीज हैं जो आपको करने को मिल सकती हैं Manali main Mall road location के आसपास या थोड़ा सा manali से दूर, यानी कि कुल्लू जैसी लोकेशन पे। आइए दोस्तों सबसे पहले एक एक करके इन ADVENTURE SPORTS ACTIVITY के नाम जान लेते हैं। River rafting, paragliding, skiing, hiking, mountain biking, mountaineering, zorbing, jeep safari, snowboarding, river crossing, angling, snow scooter, quad biking, camping, trekking, zip lining, rock climbing, cable car ropeway, rappelling, bungee jumping. तो वो सब कुछ है manali में जिसको आप ढूंढ रहे थे, इसलिए इसे ट्रैवलर का हेवन भी कहा जाता है। दोस्तों आइए चलते हैं, अब इसकी डिटेल इंफॉर्मेशन आपको देना स्टार्ट कर देते हैं। चलिए दोस्तों चलते हैं, आते हैं, सबसे पहले लेकर के चलते हैं आपको river rafting, fight the gushing waters. यहां पर एडवेंचर लेवल आपका होता है moderate, it can be difficult to difficult भी हो सकता है depending on the current and weather condition. जैसे जितना नदी के अंदर पानी होता है, कौन से सीजन के अंदर जा रहे हैं, क्या है, वो सब डिपेंड करता है यहाँ के एडवेंचर लेवल पर। इसमें आपको क्या करना होता है, इसमें जो आपके साथ गाइड होते हैं वो बोट को चलाते हैं और आप सिर्फ बैठते हैं रोप पकड़ करके, रस्सियां पकड़ करके। यहां पर ऋषिकेश जैसा वाला थ्रिल नहीं आता है, यहां पर आपको सिर्फ बैठना होता है और एक्सपीरियंस करना होता है, क्योंकि बहुत ज्यादा पत्थर हैं व्यास नदी के अंदर। Best time to try summers होते हैं, गर्मियों के दिनों में आप जाएं, स्पेसिफिकली जून में आप जाएं। बाकी तो आप इस टाइम भी जा सकते हैं, 12 महीने आप कर सकते हैं, वहां पर कोई इशू वाली बात नहीं, एंजॉय कर सकते हैं। कहां पर आपको करना चाहिए? पिरडी टू जीडी, यहां पर आपको करना चाहिए। बाकी कुल्लू में आप किसी भी लोकेशन पर जहां पर अच्छा पानी हो वहां पर कर सकते हैं, जहां पर एक करवाई जाती है। ये लोकेशन कुल्लू में चेंज भी हो जाती है। कॉस्टिंग लगभग पर पर्सन 800 के आसपास आती है एक व्यक्ति की। टिप मैं देने जा रहा हूं आपको, make sure you listen to your guides closely. जो भी गाइड आपको पहले जो इंस्ट्रक्शन देता है वही आपको फॉलो करनी है ड्यूरिंग जो आपका River Rafting चलेगी उसमें। आइए नेक्स्ट ADVENTURE SPORTS activity पे चलते हैं और ये है हमारी पैराग्लाइडिंग बर्ड्स आई व्यू। पक्षियों की आंख से आप देख पाएंगे जब आप पैराग्लाइडिंग करेंगे manali में। एडवेंचर लेवल इसका काफी हाई होता है। बेस्ट टाइम टू ट्राई अप्रैल से दिसंबर आप कर सकते हैं। Only on a clear sunny day पर आपको ये करवाई जाती है। वैसे तो स्नोफॉल के अंदर भी करवाई जाती है, सोलांग वैली में इसीलिए फेमस है। कहां पर करना चाहिए? सोलांग वैली में करें, 13 किलोमीटर जो दूर है manali से, और मारही में करें। धोबी में भी लोग करते हैं जाकर के। 1000 से लेकर के 3500 डिपेंड करता है कितनी हाइट से आप पैराग्लाइडिंग कर रहे हैं, आपको पे करने पड़ेंगे। टिप में क्या दे रहा हूं, वियर करिए क्लोथ्स को डेट आर रियली कंफर्टेबल हो, तभी आप पैराग्लाइडिंग करिए। चलिए नेक्स्ट ADVENTURE SPORTS activity पर आपको लेकर के चलते हैं, जो है skiing. Play around the snow. आपको स्नो के चारों तरफ खेलने को मिलेगा। एडवेंचर लेवल मॉडरेट होता है। बेस्ट टाइम टू ट्राई है जनवरी से लेकर के फैब में आप जा सकते हैं, सीजन आ चुका है। कहां जाना चाहिए? सोलांग वैली में, रोहतांग, मारही, गुलाबा, डुंडी, यहाँ पे जाके आप कर सकते हैं। कॉस्ट 300 ऑनवर्ड से स्टार्ट होता है, आगे भी जाता है ये। टिप क्या है? It is if it's sunny wear glasses. अगर सनी डे हो तो ग्लास को जरूर वियर करें। If it is cloudy wear goggle, अगर क्लाउडी है तो गॉगल वियर करें। नेक्स्ट चलते हैं एडवेंचर एक्टिविटी पे फोर्थ नंबर की, जो है hiking stroll amidst the nature. Adventure level easy to moderate होता है। मई से लेकर अक्टूबर में आप कर सकते हैं। कहां कहां कर सकते हैं? manali से चंद्रताल, दियो टिब्बा बेस manali. सेकंड है manali से ब्यास कुंड, सोलांग, नल्लाहा, manali. manali से नागर मलाना जो मणिकरण manali के पास है। मन, manali से बातल, चंद्रताल लेक, बारालाचाला, manali. कॉस्ट इसकी 5600 से स्टार्ट होती है पर कपल के अकॉर्डिंग। टिप क्या है? Choose the trail that fits best with your fitness level. अपनी फिटनेस लेवल के अकॉर्डिंग ही आप चूज करें हाइकिंग को। चलिए चलते हैं नेक्स्ट एडवेंचर एक्टिविटी पर, जिसका नंबर है five. Mountain biking embrace the adrenaline rush. Mountain biking करके मजा आ जाएगा। Adventure level easy to moderate, best time to try all year around, कभी भी कर सकते हैं। Manali, रोहतांग पास, बारलाचला पास, लाचुंगला पास, तांगला, खारदुंगला, manali, किसी भी पास तक आप कर सकते हैं, पर कर सकते हैं। कॉस्ट है six thousand onwards. Tip, stay loose, do not have a firm grip. Next है आपका sports activity mountaineering, go beyond your comfort level से आप बियॉन्ड जाएं। Adventure level moderate to difficult, best time क्या है, all year around, exceptional monsoon में कभी ना करें माउंटेनियरिंग। व्यासकुंड में कर सकते हैं, हनुमान टिब्बा, दियो टिब्बा, manali पीक पर कर सकते हैं। कॉस्ट थ्री थाउजेंड से स्टार्ट होती है, ऊपर तक जाती है। मेक श्योर करें, टिप है कि शूज आर नॉट स्लिपरी हो और एक्सट्रीमली कंफर्टेबल शूज पहने जो स्लिपरी बिल्कुल ना हो। नेक्स्ट एडवेंचर एक्टिविटी सेवन नंबर आप कर सकते हैं zorbing, see the world upside down. ये देखिए कितना सुंदर पिक्स है इसकी, आप फोटोग्राफ्स भी एंजॉय करिए। लेफ्ट साइड में, राइट साइड में इंफॉर्मेशन है। Adventure level easy to moderate, जनवरी, मई, अक्टूबर से दिसंबर में ट्राई करें। सोलांग वैली में आप कर सकते हैं जॉर्बिंग, पांच सौ रुपए से स्टार्ट होती है। टिप है make sure you control the zorbing ball का कंट्रोल आपके पास होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं एक्टिविटी पर। Jeep safari eight number, travel with the local, adventure level है easy to moderate, best time June से सितंबर। वेयर टू ट्राई manali, Tsomoriri lake में करें ट्राई। कॉस्ट है पंद्रह हजार से बीस हजार के ऊपर जाती है। Do not get out the moving jeep, ये आपके लिए टिप है। नेक्स्ट पे चलते हैं nine number, snowboarding, slide among chilly winds. Snowboarding करें, एडवेंचर लेवल डिफिकल्ट होता है, बेस्ट टाइम टू ट्राई जनवरी से मार्च होता है। रोहतांग पास, सोलांग वैली में करें। कॉस्ट कुछ भी हो सकती है, कम से ज्यादा। Practice and practice to skate well before going for difficult level. Next पे चलते हैं दोस्तों, टेंथ नंबर आ गया है river crossing, challenge your fears, अपने डर पे जीत लें। Adventure level easy to moderate, best time होता है थ्रू आउट द ईयर, कभी भी कर सकते हैं। एक्सेप्शन मानसून को अवॉइड करें। वन विहार में आप कर सकते हैं, जो Mall road पर ही वन विहार है, सोलांग वैली में भी कर सकते हैं। साढ़े तीन सौ से स्टार्ट है। टिप है leave your boots on the when going the river crossing. Next चलते हैं, इलेवन नंबर स्टार्ट हो गया adventure activity, angling, catch your own sea food. Adventure level moderate, मई में आप करिए। कहाँ पे कर सकते हैं, हरिपुर, फतीकुल एंड रायसन। कॉस्ट कुछ भी हो सकती है, कुछ भी ले सकते हैं। Learn how to cast spinning rod and a barbed caster accurately, इसको जान सोच समझ कर ही करें। ट्वेल्व नंबर पे आ गया है snow scooter, skid through the snow, adventure level easy to moderate, best time क्या है वो आपको बता देते हैं। बेस्ट टाइम है आपका दिसंबर से लेकर के फाइव के बीच में कर सकते हैं। वेयर टू कहाँ कर सकते हैं ट्राई, सोलांग वैली, रोहतांग पास पे। कॉस्ट है दो सौ रुपये से लेकर के एक हज़ार रुपये तक होता है। टिप क्या करें, वियर वार्म क्लोथ, गर्म कपड़े पहने जो वाटर प्रूफ हो। नेक्स्ट चलते हैं Quad biking cross the varied terrains, adventure level moderate throughout the year कभी भी कर सकते हैं। रिवर व्यास के पास होती है, rocky river trail, kiwi trail, यहाँ पे आप कर सकते हैं। 300 से लेकर के 1000 रुपए तक होता है कॉस्ट इसको करने का। ऑलवेज हमेशा हेलमेट पहन के करें अपने सिर पर जब आप इसको ट्राई करें। नेक्स्ट चलते हैं एडवेंचर एक्टिविटी पर। कैंपिंग कर सकते हैं, witness a thousand star after the sunsets, easy to moderate adventure level, best time to try मई से जून। कहां कर सकते हैं? सेथन में, सोलांग वैली में और भुंतर में। दोस्तों सेथन के अंदर इग्लू कैंप भी है, वहां पर भी आप जा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी एडवेंचर एक्टिविटी है। भुंतर में भी ट्राई कर सकते हैं। कॉस्ट 1500 से 2000 रुपए onwards. Have a mosquito repellent जरूर रेडी रखें जब आप इसको करने जाएं तो। ये टिप थी इसके लिए। नेक्स्ट टिप पे चलते हैं। 15 number trekking conquer those mountain. Trekking करने के लिए मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल होता है, मई से जून में करें। चंद्रशिला ट्रैक करें, तोश वैली ट्रैक करें, खीर गंगा ट्रैक करें, ये आप ट्रैकिंग कर सकते हैं जो बेस्ट होता है manali के अराउंड कसोल के पास। नियर 3000 के आसपास लिया जाता है, 1500 से वैसे स्टार्ट होता है, 3000 अच्छी जो ट्रैकिंग होती है उसकी कॉस्ट होती है। Make sure you carry a light backpack, बहुत ही हल्का, बहुत जरूरत की सामान लेकर के जाएं जब आप ट्रैक करें तो, और सीजन के अकॉर्डिंग लेकर के जाएं। जिप लाइनिंग करना चाहें, swish through the jungles, adventure level moderate, best time मई से जून। कहां पे ट्राई करें? सोलांग वैली और हरिपुर में। वैसे तो सर्दियों में भी अब लोग करते हैं जिप लाइनिंग, आराम से लोग कर लेते हैं। इस टाइम भी मेरे कई सारे जो व्यूअर सब्सक्राइबर जो जा रहे हैं manali वो कर रहे हैं वहां पर। सोलांग वैली हरिपुर में कर सकते हैं, तेरह सौ से स्टार्ट होती है, कम भी होती है वैसे थोड़ा बहुत। टिप है वियर कंफर्टेबल क्लोथ को पहन के जाएं, अवॉइड स्कर्ट्स एंड ड्रेसेस को अवॉइड करें। नेक्स्ट चलते हैं 17 नंबर रॉक क्लाइंबिंग चैलेंज और physical strength, adventure level difficult, April June या सितंबर से अक्टूबर के बीच में सोलांग वैली, रोहतांग, मारही, गुलाबा या धुंडी में कर सकते हैं। प्राइस जब आप जाएंगे तो आप वहां पे डिसाइड कर सकते हैं। Make sure you have your climbing boots आपके पास होने चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं 18 number cable car ropeway, witness the miniature town below. आप ऊपर से पूरे वैली का नजारा ले सकते हैं। सोलांग वैली रिवर ब्यास पे आप कर सकते हैं, इजी होता है इसमें, दिसंबर फेब के बीच में आप कर सकते हैं। सोलांग वैली ब्यास पे होता है, 650 से स्टार्ट होता है। कैमराज ले जाना ना भूलें, ये इसके लिए टिप है। 19 number rappelling, climb down a rock, पहाड़ से नीचे आए, moderate to difficult adventure level है। ऑल ईयर अराउंड ये करवाई जाती है, सोलांग वैली रोहतांग पास रिवर ब्यास के पास करवाई जाती है। पाँच पंद्रह सौ से लगभग स्टार्ट होते हैं। Make sure you have tight grip, tight होनी चाहिए ग्रिप आपकी रोप के ऊपर और हार्नेस होना चाहिए। अब चलते हैं दोस्तों बीस twenty number last activity bungee jumping, मजा आ जाएगा। Leap into the arms of the nature, adventure level moderate, जनवरी से लेके मार्च में करें, बहंग में कर सकते हैं, 3000 से स्टार्ट है। Avoid over thinking when you are just about to jump, ज्यादा ना सोचें, जंप करें और मजे लें। तो दोस्तों ये थी 20 ADVENTURE SPORTS ACTIVITY जिसे आप manali और manali के आसपास कर सकते हैं।
उम्मीद करता हूं ये सारी स्पोर्ट्स एक्टिविटी आपको समझ में आ गई होंगी। अब सवाल उठता है कि ये कहां से जाके होगी, क्या कॉन्टैक्ट नंबर है, तो मैं आपको दोस्तों बताना चाहता हूं। सबसे पहली बात तो ये एडवेंचर एक्टिविटी करने के लिए आपको manali पहुंचना होगा, स्टे करना होगा, पैकेज लेना होगा। इसके लिए जो पैकेज के लिए ट्रैवल कंपनी है उसका नंबर मैं वीडियो के टाइटल में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी देने जा रहा हूं। आप जाइए manali पहुंचिए, manali पहुंच करके आप अपने hotel वालों से बात करिए जो भी इसमें से एडवेंचर एक्टिविटी करनी है। सबसे पहले तो वो सोलांग वैली में आपको इसमें से लगभग 6-7 एडवेंचर एक्टिविटी करने को मिल जाएंगी। बाकी अगर आप कुछ करना चाहते हैं, जैसे आप बहुत अच्छी पैराग्लाइडिंग करना चाहते हैं या River Rafting करना चाहते हैं या और जो कुछ एक्टिविटी है जैसे मैंने आपको बताया लोकेशन पे होती हैं, वहां पर आप Mall road पे जाइए, ट्रैवल कंपनीज हैं, वहां ADVENTURE SPORTS कंपनीज हैं, उनके छोटे-छोटे ऑफिसेज हैं, Mall road पे जाइए, उनसे बात करिए कौन सी एक्टिविटी करनी है, वो आपको वहां से कन्वेंस प्रोवाइड कर देंगे। आपके पास एक्स्ट्रा टाइम भी होना चाहिए इसको करने के लिए। तो जाने से पहले जो भी आपको एक्टिविटी करना है उसके अकॉर्डिंग एक दो दिन एक्स्ट्रा लेकर के जाइए, तभी आप ये सारी एक्टिविटी कर पाएंगे। उम्मीद करता हूं सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल गई होगी। वीडियो टाइटल में मैं ट्रैवल कंपनी का नाम देने जा रहा हूं, नंबर देने जा रहा हूं, जा करके कॉल करिए, बात करिए। सबसे पहले अपना ट्रैवल पैकेज बुक कराइए, एक आध दिन एक्स्ट्रा लेके जाएं और इन सारी स्पोर्ट्स एक्टिविटी जो एक्स्ट्रा है सोलांग वैली से जा करके करिए। उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छा और यूनिक कंटेंट लगा होगा। इसी तरह के और बहुत ही एडवेंचरस इंटरेस्टिंग कंटेंट को देखने के लिए YTBHARAT पर हमेशा बने रहें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री में।